सुशान संराजपत की सुसाइट का मेंड वीजन डिप्रेशन बताया जा रहा है हालकि जहाँ सोचल मेडिया पर लोग इसे सुसाइट नहीं मर्डर बता रहे हैं वहीं सुशान के इस केस को लेकर इंडूस्ट्री के तमाम लोग भी डिबेट पर रुकराएं हाले में 18 साले भट की मद सोनी राजदान की बॉलिवुट के जाने माने राइटर अपूर्व असरानी ने क्लास लगा दी जब उन्होंने कहा कि मेंटल इल्नेस और डिप्रेशन के बारे में बात करने की वजाए लोग तरह तरह की बाते कर रहे हैं तो इस पर अपूर्वा ने सोनी राजदान को मूतो जवाब दिया जरहसल हुआ ये कि अपूर्वा ने सुशाम सिख राजबूत की टैथ को लेकर ये ट्वीट किया कि जहां लोग इस समय क्यार्गे को टार्गेट कर रहे हैं वहीं लोग बॉलीवूट के पावफुल अंधे लोगों को टार्गेट नहीं कर रहे हैं ये सरा सर हिपॉक्रिसी है देख हुए उनका ट्वीट Attacking soft targets like KRK while keeping mum on the more powerful blind item experts is sheer hypocrisy KRK is vile but at least has the guts to put his name to his opinions Rajeev's blind items against Sushant Singh Rajput are vicious and cowardly, don't be selective और जैसे ही अपूर्वन ने ये बात कही, Soni Rajdaan ने ये tweet किये Apoorva, what's really bothering me in all this is the fact that the real issue depression and mental illness is now sophisticated by sound and furry the point being that depression does not need a reason to engulf a person it comes unbidden to the successful direct suffering and think it's due to external circumstances when in fact it's due to an internal one that the person's suffering cannot control इसके बाद फिर अपूर्वन ने Soni Rajdaan किस tweet का मूत और जवाब देते हुए उनकी हिख्लास रगा दी देखे उनका tweet I'm true ma'am, depression can be triggered by environmental factors like social isolation and a stressful workplace too unfair to diagnose Sushant's depression on Twitter but we do know of a campaign to label him a rapist, unprofessional and a write-off it shouldn't be covered up इतना ही नही हाली में अपूर वसरानी ने Sushant के मामले पर कई नहीं बात दे कहीं tweet कर उन्होंने जाहर किया कि वो Sushant को इन साथ दिलाने के लड़ेंगे अपूर लिखते हैं कि Sushant के लिए उनकी लड़ाई कोई publicity stunt नहीं देखें उनका tweet जाहर है कि Sushant की मौत के लिए किसी और कुछ जिम्रिदार तहराना सही है नहीं है वेल आप क्या कहना चाहते हैं इस बारे में शेव कीजिए अप्री राइक कमें सेक्शन में